बच्चों, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। तो देखिए बच्चों, हमने miscellaneous exercise वन को स्टार्ट किया है, जिसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर को सॉल्व कर रहे थे। तो देखो बच्चों, पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर फोर के ना दो क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे, क्वेश्चन नंबर वन और टू, ठीक है। इस वीडियो में हम लोग कितने क्वेश्चन देखने वाले हैं, तो हम यहाँ पे देखेंगे question number three, four, five, six और सेवन, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर के हम लोग ये सारे सब क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, यानी तीन से लेकर के सात तक, ठीक है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। इसमें क्या दिया है कि assuming the first statement P and second statement second as Q, write the following statement in symbolic form. यानी कि यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट दिए गए ना बच्चों, आपको करना क्या है, जैसे कि हर जगह ना दो दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, ठीक है। तो पहले स्टेटमेंट को आपको पी मानना है और दूसरे को क्यू मानना है, ठीक है। और ये कंसिडर करके आपको उसे सिंबॉलिक फॉर्म में लिखना है, ठीक है बच्चों। तो सिंबॉलिक फॉर्म आप जानते हो, अगर एंड आया तो फिर ऐसा वाला सिंबल होता है, अगर और आया तो ऐसा वाला होता है, इफ देन आया तो इफ देन अगर आता है तो ऐसा वाला सिंबल होता है, है ना। और अगर ऐसे आया double F I double F तो फिर कैसा वाला सिंबल होता है, ऐसा वाला, ठीक है। तो याद रखिएगा। चलिए अभी देखते हैं पहला वाला क्वेश्चन। तो यहाँ पे देखो दो स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट है कि द सन हैज सेट, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट क्या है बच्चों, मून हैज राइजन, ओके। और दोनों के बीच में क्या है, कौन सा यहाँ पे ये कनेक्शन का यूज किया गया है, मतलब कौन सा कनेक्टिव आया है बच्चों, एंड आया है, है ना। तो इसको कैसे लिखेंगे, ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे हम लिखते हैं सॉल्यूशन, ठीक है। तो यहाँ पे लिखते हैं लेट पी, जो ये वाला है बच्चों, ये आपका स्टेटमेंट पी हो जाएगा। तो पी क्या होगा, द सन हैज सेट, ठीक है। फिर उसके बाद स्टेटमेंट क्यू क्या हो जाएगा बच्चों, मून हैज राइजन। तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ मून हैज राइजन, ठीक है। अब देखो इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा, अभी हम लिखेंगे कि therefore the symbolic form is the symbolic form which is equal to. तो देखो बच्चों, ये आपका स्टेटमेंट पी है, ये आपका क्यू है, दोनों के बीच में कौन सा कनेक्टिव आया है, एंड। और जब भी एंड आता है तो उसका सिंबल कैसा होता है बताओ, ऐसा वाला होता है ना। तो चलो यहाँ पे हम लिख देंगे पी एंड क्यू, समझा आपको। तो ये है आपका फाइनल आंसर। ध्यान से समझ लीजिए, बहुत ही सिंपल है, कुछ भी इसमें नहीं है, ठीक है, समझा ना। चलो अभी अगला सवाल देखते हैं बच्चों। तो यहाँ पे भी देखिएगा दो स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट क्या है कि Mona likes mathematics and physics. तो देखो बच्चों, पहला स्टेटमेंट आपका क्या होगा, मोना लाइक्स मैथमेटिक्स, ठीक है। और ये जो फिजिक्स है ना, एंड के बाद ये जो फिजिक्स है, मतलब ये आपका दूसरा स्टेटमेंट होगा, लेकिन उसको हम लोग लिखेंगे कैसे आपको बताती हूँ। इसका मतलब आप समझ रहे हो क्या है कि मोना को ना मैथमेटिक्स पसंद है और फिजिक्स भी पसंद है, ठीक है। तो दो स्टेटमेंट हुआ कि नहीं, मोना को मैथमेटिक्स अच्छा लगता है, फिर मोना को फिजिक्स अच्छा लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि let statement P, statement P क्या हो जाएगा बच्चों, यस मोना लाइक्स मैथमेटिक्स, ठीक है।
Mona likes mathematics, yes, ये आपका हो गया बच्चों स्टेटमेंट पी। और स्टेटमेंट क्यू क्या हो जाएगा, मोना लाइक्स फिजिक्स, ठीक है, मोना लाइक्स फिजिक्स, ठीक। अब इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा बच्चों, देखो यहाँ पे दोनों के बीच में क्या आया है, एंड आया है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि the symbolic form is, symbolic form is क्या हो जाएगा, ये है पी, ये है क्यू, ठीक है, ये आपका पी है, ये आपका क्यू है, दोनों के बीच में किसका साइन है, मतलब क्या है, एंड। तो इसे हम कैसे लिखेंगे, पी एंड क्यू, ठीक है, क्लियर, समझा ना? यस। चलो अभी अगला सवाल देखते हैं बच्चों। तो यहाँ पे भी दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, रुको मैं यहाँ पे सॉल्यूशन लिख देती हूँ। पहला स्टेटमेंट क्या है, देखो यहाँ पे लिखती हूँ, लेट पी, पी क्या हो जाएगा, थ्री इज प्राइम नंबर, ठीक है। तो जैसे मैं आपको बता रही हूँ बच्चों वैसे ही आपको एग्जाम में लिखना है एकदम अच्छे तरीके से, ठीक है, ज़्यादा शॉर्टकट नहीं मारने का, ओके, अच्छे से पूरा लिखो। थ्री इज प्राइम नंबर. फिर स्टेटमेंट क्यू क्या हो जाएगा बच्चों, yes, three is perfect square number, ठीक। अब देखो बच्चों इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या होगा, तो यहाँ पे देखिएगा कौन से कनेक्टिव का यूज किया गया है, क्या आया है बच्चों, देखो three is prime number if, मतलब देखो जब भी आई डबल एफ रहता है बच्चों, आई डबल एफ, तो इसका सिंबल हम लोग, अ, क्या होता है, डबल इम्प्लीकेशन वाला होता है ना, मैंने आपको बताया भी था, इफ एंड ओनली इफ रहा या फिर आई डबल एफ रहा तो हम लोग क्या करते हैं, डबल इम्प्लीकेशन वाला सिंबल यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा, हम लिखते हैं कि the symbolic form is, symbolic form is क्या हो जाएगा बच्चों, ये है स्टेटमेंट पी, ठीक है, और ये है आपका की, दोनों को मतलब दोनों को ज्वाइन किया गया है इसकी मदद से, यानी कि ये वाला सिंबल यहाँ पे आ जाएगा पी डबल इम्प्लीकेशन क्यू, ठीक है, ये क्यू है। चलिए बच्चों अभी अगला सवाल देखते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि Kavita is brilliant and brave, तो ये तो इसी के जैसा है, एकदम सिंपल सा आप कर सकते हो। देखो कविता क्या है, ब्रिलियंट है, ये आपका स्टेटमेंट पी हो जाएगा, और कविता क्या है, ब्रेव है, ये आपका स्टेटमेंट क्यू हो जाएगा, और दोनों को ज्वाइन किया गया है एंड की मदद से, यानी कि ये वाला सिंबल आ जाएगा। देखो यहाँ पे हम लिखेंगे सॉल्यूशन, फिर यहाँ पे हम लिखते हैं लेट स्टेटमेंट पी क्या हो जाएगा बच्चों, कविता इज ब्रिलियंट, ठीक है। फिर स्टेटमेंट क्यू क्या हो जाएगा बच्चों, कविता इज ब्रेव, ठीक। अब इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे हम लिखते हैं देयरफॉर, या फिर बस ऐसे ही लिखो द सिंबॉलिक फॉर्म इज, क्या होगा बच्चों, एंड की मदद से जुड़ा है ना, तो यहाँ पे हो जाएगा पी एंड क्यू, ठीक है, क्लियर। अब चलो यहाँ पे फिफ्थ वन हम देख लेते हैं। तो इसमें कितने स्टेटमेंट हैं, दो ही रहेंगे। देखो क्या है, if Kiran drives the car then Sameer will walk. देखो बच्चों ये आपका ये वाला जो है ना, किरण ड्राइव्स द कार, ये है स्टेटमेंट पी, और समीर विल वॉक ये क्या है आपका स्टेटमेंट क्यू है, ठीक है। और दोनों को ज्वाइन किया गया है किसकी मदद से, इफ और देन की मदद से। तो जब भी इफ और देन आता है तो हम लोग किसका यूज करते हैं बच्चों, इम्प्लीकेशन वाले सिंबल का यूज करते हैं ना। तो देखो यहाँ पे मैं लिखती हूँ कि लेट स्टेटमेंट पी क्या हो जाएगा, किरण ड्राइव्स द कार, ठीक। स्टेटमेंट क्यू क्या हो जाएगा बच्चों, ये वाला आ, समीर विल वॉक, ठीक है। चलो अब बता दो इसका सिंबॉलिक फॉर्म। देखो यहाँ पे हम लिखेंगे कि द सिंबॉलिक फॉर्म इज क्या हो जाएगा, इफ और देन का यूज किया ना, तो यहाँ पे आएगा बच्चों ऐसे पी इम्प्लाइज क्यू, ठीक है, समझ गए। तो देख लीजिए हमने पांच सब क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए, आप इसको देख लो, फिर हम चलते हैं आगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने के पहले ना बच्चों आपको इसे समझना चाहिए, ठीक है, इसको और इसको, क्योंकि इन दोनों की मदद से ये जो दोनों क्वेश्चंस है ना बच्चों वो हम लोग सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो ये जो मैंने लिखा है ना, ये कहाँ से लिखा है पता है आपको, आपके टेक्स्ट बुक में कहीं पे भी नहीं है, तो फिर कहाँ पर है, तो ये एक्चुअल में साइंस के टेक्स्ट बुक में है, ठीक है। साइंस के टेक्स्ट बुक में जो आपका mathematical logic चैप्टर है ना बच्चों, उसके पेज नंबर फोर पे ये दिया गया है। तो अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो जा करके देख सकते हो, ठीक है। चलो अभी इधर आ जाओ। देखो बच्चों यहाँ पे क्या है, P implies Q, ठीक है। तो इसको हम लोग किस किस तरीके से रीड कर सकते हैं इसको आप समझ लीजिए। तो देखो बच्चों एक तो आप जानते हो हम लोग ऐसे पढ़ते हैं ना P implies Q, ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया था, ठीक है। ये तो सिंपल सा तरीका हो गया, लेकिन इसके अलावा इसको हम लोग और आ, कई तरीके से रीड कर सकते हैं। देखो यहाँ पे पहला क्या है, P is sufficient for Q, ठीक है, यानी इसी को हम लोग इस तरीके से भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, P is sufficient for Q, ठीक है। या फिर इसको हम लोग ऐसे भी पढ़ सकते हैं, Q is necessary for P, ठीक है। तो याद रखिएगा जब भी आपके स्टेटमेंट में सफिशिएंट आया या फिर नेसेसरी आया, ध्यान से सुनो मेरी बातों को, या तो ये या फिर ये, तो फिर हमें क्या करना है, ये इम्प्लीकेशन वाला सिंबल ही यूज करना है, ठीक है। और ये तो सिंपल सा आप जानते ही हैं, बाकी ये देख लो, इसको हम लोग इस तरीके से भी पढ़ सकते हैं, क्यू फॉलोज फ्रॉम, एक मिनट, क्यू फॉलोज फ्रॉम यहाँ पे पी आएगा, ठीक है।
समझ गए ना बच्चों अच्छे से? चलो अभी मैं आपको डबल इम्प्लीकेशन वाला बता देती हूँ। तो ये तो आपके टेक्स्ट बुक में ही दिया गया है, पेज नंबर नाइन पे आप लोग जा करके देख सकते हो, ठीक है। तो देखो पी डबल इम्प्लाइज क्यू को हम लोग किस तरीके से पढ़ सकते हैं। पहला तो एक सिंपल सा तरीका होता है Q if and only if P, ठीक है, ऐसे हम लोग रीड करते हैं हमेशा की तरह। फिर उसके बाद इसको एक और तरीके से पढ़ा जा सकता है बच्चों, ऐसे P is necessary and sufficient for Q। क्या बोला मैंने? नेसेसरी एंड सफिशिएंट। तो याद रखिएगा जब भी आपके स्टेटमेंट में क्या आता है बच्चों, नेसेसरी और सफिशिएंट दोनों एक साथ आते हैं, तो फिर आप समझ जाइए कि आपको डबल इम्प्लीकेशन का ही यूज करना है, ठीक है। समझाना अच्छे से, देखना है तो पेज नंबर, कौन सा पेज नंबर मैंने बताया था, यस पेज नंबर नाइन पे आप जाकर के देख सकते हो, यही बात यहाँ पे मतलब टेक्स्ट बुक में भी दी गई है, ठीक है। तो चलो अभी देखते हैं यहाँ पे अगला सवाल। तो देखो बच्चों ये है आपका सिक्स्थ सब क्वेश्चन। तो इसमें क्या दिया है, the necessary condition for existence of of a tangent to the curve of the function is continuity. देखो बच्चों यहाँ पे आ, क्या आया है, यहाँ पे देखो नेसेसरी आया है, है ना, क्या आया है, ओनली नेसेसरी। तो देखो नेसेसरी मतलब हमें यहाँ पे ये वाला सिंबल यूज करना पड़ेगा, याद रखना। अगर नेसेसरी के साथ सफिशिएंट आया, नेसेसरी एंड सफिशिएंट आया तो फिर आपको डबल इम्प्लीकेशन लगाना है, लेकिन अगर ये अकेला आया तो फिर आपको ये वाला सिंबल यूज करना है, ठीक है। तो चलो यहाँ पे मैं इसका सॉल्यूशन लिखती हूँ। पहले तो स्टेटमेंट पी और क्यू को हम लोग यहाँ पे कंसिडर करते हैं। देखो जो हमारा स्टेटमेंट पी है ना बच्चों, वो क्या हो जाएगा पता है आपको, क्या लिखा था, the necessary condition for existence of a tangent to the curve of the function is continuity. तो देखो आपका जो स्टेटमेंट पी है ना बच्चों, वो क्या हो जाएगा, द फंक्शन इज कंटिन्यूअस, ठीक है, द फंक्शन इज कंटिन्यूअस, ठीक। और उसके बाद यहाँ पे आपका क्यू पता है क्या हो जाएगा, क्या बोला था, ये कंडीशन थी ना कि tangent to the curve, existence of tangent to the curve. तो इसका दूसरा जो स्टेटमेंट है ना बच्चों, वो क्या होगा कि the tangent to the curve exist, ठीक है बच्चों, ये आपका स्टेटमेंट क्यू हो गया। अब देखो इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लिखते हैं द सिंबॉलिक फॉर्म इज क्या होगा बच्चों, पी इम्प्लाइज क्यू, ठीक है, समझा ना आपको। तो इस बात को ध्यान में रखना, कभी-कभी ऐसे भी आ सकता है, वैसे नॉर्मली तो ऐसे आता नहीं है, लेकिन कभी आया तो उसके लिए आप तैयार रहिए। सफिशिएंट या फिर नेसेसरी आया तो फिर ये वाला सिंबल लगाना है, ठीक है। चलो अभी अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें क्या दिया है, to be brave is necessary and sufficient. देखो बच्चों क्या आया, नेसेसरी एंड सफिशिएंट, इसका मतलब आप समझ रहे हो कौन सा सिंबल आएगा, ये वाला डबल इम्प्लीकेशन का, ठीक है। तो ये आपका कंडीशन है। चलो अभी यहाँ पे हम इसका सॉल्यूशन करते हैं। तो स्टेटमेंट पी क्या होगा बच्चों, Let statement P to be brave, ये हमारा स्टेटमेंट पी हो जाएगा, टू बी ब्रेव, ठीक है। और स्टेटमेंट क्यू क्या होगा बच्चों, तो ये हो जाएगा ना, आ, क्या था, to climb the Mount Everest, ठीक है, माउंट एवरेस्ट, ठीक। अब इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे हम लिखते हैं the symbolic form is P double implication Q, ठीक है। डबल इम्प्लीकेशन क्यू आया क्योंकि इसमें क्या है, नेसेसरी एंड सफिशिएंट, ओके। चाहिए तो बच्चों इसे आप लोग लिख लीजिए अच्छे से अपनी नोटबुक में, ओके। चलो अभी देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो यहाँ पे अगेन दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। देखो बच्चों, पहला स्टेटमेंट ये है, दूसरा स्टेटमेंट ये है, दोनों के बीच में क्या है, इफ आई डबल एफ, यानी कि डबल इम्प्लीकेशन वाला सिंबल आएगा, है ना। तो यहाँ पे हम लिखेंगे लेट स्टेटमेंट पी क्या हो जाएगा, तो ये वाला जो है ना x cube plus y cube which is equal to x plus y the whole cube, ठीक है, ये स्टेटमेंट पी हो जाएगा। क्यू क्या होगा, x y which is equal to zero, ठीक है। अब इसका सिंबॉलिक फॉर्म लिख देते हैं, the symbolic form is P double implication Q, ठीक है बच्चों। अब उसके बाद हम लोग अगला क्वेश्चन देखेंगे, तो मुझे ये मिटाना पड़ेगा, तो आई होप कि आप लोगों ने लिख लिया होगा। चलिए मिटा देती हूँ अभी मैं। चलो यहाँ पे क्या है, ये तो सिंपल वाला है, the drug is effective though it has side effects. तो देखो बच्चों यहाँ पे आ, कौन सा कनेक्टिव आया है बताइए, ध्यान से देखिए किसका यूज़ आया है, दो का, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था ना, जब भी बट आता है या फिर दो आता है, एंड आता है, तो हम लोग क्या करते हैं, यही वाला सिंबल यूज़ करते हैं, ठीक है, याद है ना आप लोगों को। तो बस यहाँ पे यही वाला सिंबल लगाएँगे। लेट स्टेटमेंट पी क्या हो जाएगा, द ड्रग इज इफेक्टिव, ठीक। उसके बाद आपका स्टेटमेंट क्यू क्या हो जाएगा बच्चों, इट हैज साइड इफेक्ट्स, ठीक। अब देखो इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा, हम यहाँ पे लिखेंगे the symbolic form is symbolic form, P and Q, ठीक है। एंड क्यू लगाया क्योंकि यहाँ पे दो यूज हुआ है, ठीक है, याद रखिएगा। तो देख लीजिए बच्चों, यहाँ पे हमने ये नाइन्थ सब क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये है आपका टेंथ सब क्वेश्चन। यहाँ पे स्टेटमेंट क्या दिया है कि if a real number is not rational then it must be irrational. तो देखो बच्चों यहाँ पे एक तो स्टेटमेंट पी रहेगा, दूसरा आपका क्यू रहेगा, ठीक है। तो स्टेटमेंट पी क्या होगा बच्चों, ये हो जाएगा आपका स्टेटमेंट पी कि a real number is not rational, ठीक है। और स्टेटमेंट क्यू क्या हो जाएगा बच्चों, तो ये जो है ना it must be irrational, ये आपका स्टेटमेंट क्यू हो जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मैं लिखती हूँ लेट स्टेटमेंट पी क्या होगा, a real number is not rational, ठीक है। ये क्या हो जाएगा बच्चों, ये हमारा स्टेटमेंट पी है। अब देखो स्टेटमेंट क्यू क्या होगा, तो यहाँ पे क्या लिखा है, इट मस्ट बी इरेशनल। तो देखो बच्चों ये जो इट है ना, इसका यूज किसके लिए किया गया है, तो रियल नंबर के लिए ही किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे, ऐसे लिखना है आपको कि a real number must be irrational, ठीक है, इस तरीके से, समझ रहे हो, क्योंकि ये जो इट है ना बच्चों, इसका यूज किसके लिए किया गया है, तो रियल नंबर के लिए ही किया गया है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, a real number must be irrational, ठीक, समझ रहे हो ना। देखो बच्चों इसको हम लोग एक और तरीके से कर सकते थे, कैसे, जैसे यहाँ पर क्या है कि a real number is not rational, तो मैं चाहती ना तो स्टेटमेंट पी में ये जो नॉट आया ना बच्चों, इसको हम हटा सकते थे, ठीक है। मतलब हम ऐसे लिखते स्टेटमेंट पी कि a real number is rational, ठीक है। तो जब इसका सिंबॉलिक फॉर्म लिखते ना, तो जो हमारा स्टेटमेंट पी होता उसके आगे हम लोग ये निगेशन यूज करते, अगर हमने नॉट नहीं लिखा होता तो, ठीक है। लेकिन हमने ये नॉट लिखा है ना, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे निगेशन के सिंबल का यूज नहीं करेंगे, ठीक है। तो देखो बच्चों सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लिखते हैं कि द सिंबॉलिक फॉर्म इज क्या हो जाएगा बच्चों, देखो यहाँ पे इफ और देन का यूज किया गया ना, तो इफ देन कब आता है, इसमें आता है ना इम्प्लीकेशन वाले में, यानी क्या हो जाएगा पी इम्प्लाइज क्यू, ठीक है। तो ये हो गया बच्चों आपका आंसर, समझे। चलो अभी यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्या है, it is not true that Ram is tall and handsome. तो देखो बच्चों यहाँ पे होगा क्या, मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे हम लिखेंगे let statement P, statement P क्या हो जाएगा, राम इज टॉल, ठीक है। और स्टेटमेंट क्यू क्या हो जाएगा बच्चों, तो क्यू आपका हो जाएगा राम इज हैंडसम, समझ रहे हो कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे ये जो हैंडसम वर्ड यूज किया गया है बच्चों, ये किसके लिए किया गया है, तो राम के लिए ही किया गया है, ठीक है। अब देखो इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या होगा, यहाँ पे हम लिखते हैं द सिंबॉलिक फॉर्म इज, पता है आपको क्या होगा? ध्यान से देखिएगा बच्चों, यहाँ पे क्या है, देखो आगे क्या है, इधर it is not true that, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है, निगेशन होता है ना। आप लोग को याद है मैंने बताया था जब भी मैं आपको लेसन पढ़ा रही थी, मतलब जब भी हम लोग प्रैक्टिस सेट, प्रैक्टिस सेट नहीं, जब भी हम लोग एक्सरसाइज के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे तो वहाँ पे हमने देखा था कि निगेशन को लिखने के कई सारे तरीके होते हैं। इट इज़ फॉल्स दैट भी होता है, it is not true that भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे यूज़ किया गया है it is not true that का, यानी क्या आएगा बच्चों, पहले तो निगेशन आ जाएगा, ठीक है। फिर क्या है, Ram is tall and handsome. तो देखो बच्चों यहाँ पे इन दोनों के बीच में ये जो दो स्टेटमेंट है टॉल एंड हैंडसम, ठीक है, इनके बीच में क्या आया है, एंड आया है। तो इसे आप कैसे लिखोगे, ऐसे लिखोगे ना, पी एंड क्यू, समझे। तो ये है बच्चों इसका सिंबॉलिक फॉर्म, अच्छे से समझिएगा। It is not true that का मतलब क्या होता है, निगेशन, ठीक है, और एंड का मतलब तो आप जानते ही हैं। चलिए आगे चलते हैं। अगला यहाँ पे है कि even though it is not cloudy it is still raining. तो देखो बच्चों जब भी इवन दो आता है तो बताइए हम लोग किस, कौन सा सिंबल का यूज़ करते हैं, तो एंड वाला यूज़ करते हैं, ठीक है, याद रखना। बट आए, येट आए, बताया था ना मैंने, देखो बट आए, येट आए, या फिर, अ, ये दो आए, ठीक है। तो अगर ये सारे वर्ड्स आते हैं ना तो आप समझ जाइए कि हमें यही वाला सिंबल लगाना है, ठीक है। देखो यहाँ पे हम इसका सॉल्यूशन करते हैं, यहाँ पे लिखेंगे लेट स्टेटमेंट पी क्या हो जाएगा कि इट इज नॉट क्लाउडी, ठीक, और स्टेटमेंट क्यू क्या हो जाएगा बच्चों, इट इज स्टिल रेनिंग, ठीक। अब देखो बच्चों इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लिखेंगे the symbolic form is, even though का मतलब क्या होता है, एंड होता है ना, तो हम इसको कैसे लिख करके दिखाएँगे, ऐसे पी एंड क्यू, ठीक है, क्लियर है ना आपको। चलो अभी अगला सवाल देखते हैं, मतलब नेक्स्ट वाला। अ, यहाँ पे क्या है कि it is not true that intelligent persons are neither polite nor helpful. तो देखो बच्चों यहाँ पे इसका सॉल्यूशन हम लोग करते हैं। इसमें ना, अ, यहाँ पे हम लिखते हैं कि लेट स्टेटमेंट पी, जो हमारा स्टेटमेंट पी है ना बच्चों वो क्या होगा, तो देखो यहाँ पे क्या है, it is not true that, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये तो निगेशन है, ठीक है, ये कोई स्टेटमेंट नहीं है, ये आपका निगेशन है, बराबर। फिर यहाँ से आपका स्टेटमेंट शुरू हो रहा है कि intelligent persons are neither polite nor helpful, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपका स्टेटमेंट पी हो जाएगा कि intelligent persons, persons are neither polite nor helpful, ठीक है, अब देखो बच्चों यहाँ पे एक ही स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट पी ओनली, ठीक है, यहाँ पे दो स्टेटमेंट नहीं है, एक ही स्टेटमेंट है। Intelligent persons are neither polite nor helpful, ठीक है। अब देखो इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लिख देते हैं कि द सिंबॉलिक फॉर्म इज क्या होगा बच्चों, देखो ये आपका स्टेटमेंट पी है, यहाँ से यहाँ तक स्टेटमेंट पी है, और इसके आगे क्या लिखा है, it is not true that, यानी यहाँ पे क्या आ जाएगा बच्चों, निगेशन आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर, इजी था ना। चलो अभी यहाँ पे लास्ट वन देख लेते हैं, ये आपका अंतिम सवाल है। तो इसमें क्या दिया है कि if the question paper is not easy then we shall not pass, ठीक है। तो यहाँ पे देखो बच्चों इफ और देन का यूज किया गया है, यानी कौन सा सिंबल आएगा, इम्प्लीकेशन वाला, ठीक है। और यहाँ पे दो स्टेटमेंट हैं, देखो यहाँ पे मैं लिखती हूँ let statement P, statement P क्या हो जाएगा बच्चों, the question paper is not easy, ठीक है, ये हमारा स्टेटमेंट पी हो जाएगा, the question paper is not easy, ठीक है। फिर हमारा जो स्टेटमेंट क्यू है ना बच्चों, ये क्या हो जाएगा कि वी शैल नॉट पास, ठीक है, वी शैल नॉट पास। अब इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा, पी इम्प्लाइज क्यू, ऐसे ही होगा ना। देखो इफ देन का यूज किया गया, इसके लिए यहाँ पे इम्प्लीकेशन आ जाएगा, ठीक है बच्चों, समझा ना आपको। और देखो एक और बात बताती हूँ, इसको चाहो तो आप एक और तरीके से कर सकते थे। आप क्या करते, ये स्टेटमेंट पी में नॉट नहीं लगाते, ठीक है। तो अगर आपने ये नॉट नहीं लगाया होता तो आप इसको कैसे लिखते पता है, आपका स्टेटमेंट पी फिर क्या होता है, इट इज़ क्लाउडी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में क्या है कि इट इज़ नॉट क्लाउडी, तो आप क्या करते, पी के आगे ऐसे निगेशन का सिंबल लगाते, समझ में आ रहा है। लेकिन हमने इसमें नॉट को इंक्लूड कर लिया ना, तो फिर ऐसे सही है, ठीक है। तो दोनों ही तरीके से आप कर सकते हो, कोई भी आपका गलत नहीं करेगा, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे फाइनली ये जो आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है ना, ये हमने कंप्लीट कर लिया है। इसमें टोटल पंद्रह नहीं, पंद्रह नहीं, यस फोर्टीन सब क्वेश्चन दिए गए थे, सबके सब हमने कर लिए। तो चलिए आप इसको देख लीजिए, फिर हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। अभी हम लोग फोर्थ क्वेश्चन देखेंगे। तो देखिएगा इसमें क्या दिया है, इफ स्टेटमेंट पी क्या है, प्रूफ इज लेंदी, और स्टेटमेंट क्यू क्या है बच्चों, इट इज इंटरेस्टिंग, ठीक है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं ना, इनको सिंबॉलिक फॉर्म में लिखना है, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा ये क्वेश्चन है। देखो यहाँ पे पहला आपका स्टेटमेंट क्या है बच्चों, proof is lengthy and it is not interesting. तो देखो आपको बताती हूँ इसका आंसर क्या होगा।
प्रूफ इज़ लेंदी, ये क्या है बच्चों, आपका स्टेटमेंट पी है, तो यहाँ पे आ जाएगा स्टेटमेंट पी, ठीक है। फिर आपका स्टेटमेंट क्यू क्या है कि इट इज इंटरेस्टिंग, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, इट इज नॉट इंटरेस्टिंग। देखो बच्चों इसमें क्या आया, नॉट आया ना, नॉट आया मतलब आप क्या करोगे, यहाँ पे निगेशन लगा दोगे, ठीक है, और यहाँ पे क्यू, क्योंकि ये वाला जो स्टेटमेंट है ना बच्चों, ये आपका क्यू है, ठीक है। अब बताइए यहाँ पे कौन सा सिंबल आएगा, तो देखो इसके और इसके बीच में कौन सा वर्ड आया है, तो एंड आया है ना, जब भी एंड आता है तो ये वाला सिंबल हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो ये बच्चों आपका आंसर है, समझा ना। चलो अब यहाँ पे अगला सवाल देख लेते हैं। इसमें क्या है कि if proof is lengthy then it is interesting. तो देखो बच्चों ये आपका स्टेटमेंट पी है, proof is lengthy statement P, बराबर, और फिर इट इज इंटरेस्टिंग ये आपका स्टेटमेंट क्यू है। दोनों को जोड़ने के लिए किसका यूज किया गया है, इफ और देन का। इसका मतलब क्या हुआ, ये स्टेटमेंट आपका कुछ यूँ होगा, पी इम्प्लाइज क्यू, इस तरीके से, ऐसा ही होगा ना, क्योंकि इफ और देन का यूज आया है। अब देखो यहाँ पे तीसरा वाला बच्चों, इसका आंसर हम लिखते हैं। देखो क्या है, it is not true that the proof is lengthy but it is it is interesting. तो देखो बच्चों यहाँ पे किसका किसका यूज किया गया आपको बताती हूँ। यहाँ पे आपका स्टेटमेंट पी क्या है, प्रूफ इज लेंदी, बराबर, और देखो यहाँ पे क्या है, बट आया है, बट मतलब ये वाला सिंबल आएगा, ठीक है, और क्या है, it is not, it is interesting, ये आपका स्टेटमेंट क्यू है, ठीक है। और देखो इसके आगे, अ, क्या यूज हुआ है कि it is not true that, it is not true that का मतलब क्या होता है बच्चों, निगेशन, आप जानते ही हैं, मतलब इसको कैसे लिखा जाएगा, यहाँ पे निगेशन आ जाएगा, it is not true that, ठीक है। फिर, अ, क्या है, द प्रूफ इज लेंदी, यानी कि ये मेरा स्टेटमेंट पी हो जाएगा और इसको इसको जोड़ने के लिए बट का यूज किया गया, यानी यहाँ पे एंड वाला सिंबल आएगा और फिर उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा क्यू, ठीक है। तो ये है बच्चों आपका फाइनल आंसर, अच्छे से इसको देख लीजिए। चलो बच्चों अभी नेक्स्ट वाला देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा क्या है, it is interesting if the proof is lengthy, बराबर। तो यहाँ पे देखो इट इज इंटरेस्टिंग मतलब ये आपका स्टेटमेंट क्यू है, ठीक, और फिर उसके बाद द प्रूफ इज लेंदी, ये आपका स्टेटमेंट पी है। दोनों को जोड़ने के लिए किसका यूज किया गया है, इफ का, यानी क्या आएगा बच्चों, डबल इम्प्लीकेशन, ठीक है। तो देखो इसका आंसर हम कैसे लिखेंगे, ये मेरा स्टेटमेंट क्यू है तो यहाँ पर क्या आएगा बच्चों, स्टेटमेंट क्यू आ जाएगा, फिर डबल इम्प्लीकेशन और ये स्टेटमेंट पी है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा स्टेटमेंट पी, ठीक है। समझे ना, अच्छे से देखने का। जैसे अगर आप जल्दी जल्दी में रहोगे तो क्या लिखोगे पता है, पी डबल इम्प्लीकेशन क्यू। तो ऐसे मत गड़बड़ करना, आप देखो कि पहले कौन सा स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट पी है या फिर क्यू है, ठीक है। यहाँ पे क्यू था ना, तो पहले हमने क्यू को लिखा, बाद में पी को लिखा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा बच्चों, यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, आप लोग देख सकते हो। पहला स्टेटमेंट पी है सचिन विंस द मैच, दूसरा है Sachin is a member of Rajya Sabha, और यहाँ पे आर है कि सचिन इज हैप्पी, ठीक है। तो हमें करना क्या है, यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट दिए गए हैं ना बच्चों, इन्हें हमें वर्बल स्टेटमेंट में लिखना है, ठीक है। यानी कि अ, कैसे लिखना है, वर्ड में करके लिखना है, ठीक है। ये सिंबॉलिकली दिया गया ना, तो इसे आपको वर्बल स्टेटमेंट में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पहला वाला।
देखो बच्चों इसका आंसर क्या होगा, यहाँ पे क्या है पी एंड क्यू, फिर यहाँ पे है और आर, ठीक है। तो पी मतलब सचिन विंस द मैच, तो इसके प्लेस पे हम क्या लिखेंगे बच्चों, ध्यान से देखते जाइए, बहुत ही सिंपल है, सचिन विंस द मैच, ठीक है, सचिन विंस द मैच। उसके बाद यहाँ पे देखो किसका सिंबल है बच्चों, एंड वाला ना, तो यहाँ पे आ जाएगा एंड, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है स्टेटमेंट क्यू, तो स्टेटमेंट क्यू क्या है बच्चों कि Sachin is a member of Rajya Sabha, ठीक है। तो हम लोग कैसे लिखेंगे, यहाँ पे किसकी बात की जा रही है, सचिन की ही बात की जा रही है ना, तो आप ऐसे लिख सकते हो कि and he is a member of Rajya Sabha, यानी हमने ही वर्ड किसके लिए यूज किया बच्चों, सचिन के लिए ही किया है, ठीक है। बार बार सचिन लिखने से अच्छा है कि आप ही का यूज करो, ठीक है। नाउन प्रोनाउन सब पढ़ा है ना, तो वही है यहाँ पे। चलो, he is a member of Rajya Sabha, Rajya Sabha, ठीक। फिर उसके बाद क्या है बच्चों, और है ना, तो और, और स्टेटमेंट आर क्या है कि सचिन इज हैप्पी, तो आप क्या लिख सकते हो, क्या लिखा हमने, Sachin wins the match and he is a member of Rajya Sabha और ही इज हैप्पी। आप ऐसे भी लिख सकते हो या फिर ऐसे भी लिख सकते हो कि सचिन इज हैप्पी। तो कैसे लिखा जाए, चलो ही ही लगाते हैं क्योंकि यहाँ पे भी सचिन की ही बात की जा रही है ना, तो क्या लिखेंगे, और ही इज हैप्पी, ठीक है। तो पहला वाला आपको समझा कि नहीं बताओ, सिंपल था कि नहीं, यस। अब यहाँ पे दूसरा वाला देख लेते हैं बच्चों, क्या दिया है, पी इम्प्लाइज आर, ठीक है। तो स्टेटमेंट पी मतलब सचिन विंस द मैच, ठीक है, और आर मतलब क्या, सचिन इज हैप्पी, ठीक है। अब देखो इन दोनों को जोड़ने के लिए किसका यूज किया गया है बच्चों, ये वाले सिंबल का। इसका मतलब आप समझ रहे हो, यहाँ पे क्या आएगा, इफ देन आएगा, ठीक है, मतलब ये कंडीशनल स्टेटमेंट हो जाएगा ना। तो क्या लिखेंगे, if Sachin wins the match, Sachin wins the match then, अब स्टेटमेंट आर लिखेंगे सचिन इज हैप्पी, तो क्या लिखोगे, ही इज हैप्पी, क्योंकि यहाँ पे भी उसी की बात की जा रही है ना, तो ही लगा दोगे तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। चलो अब यहाँ पे अगला वाला देख लेते हैं, थर्ड वन क्या है, निगेशन ऑफ पी और क्यू। तो चलो बच्चों इसका आंसर बताती हूँ। निगेशन ऑफ पी मतलब समझ रहे हो, ये जो है ना बच्चों इसमें हम लोग नॉट लगा देंगे, ठीक है। क्या लिखा है, सचिन विंस द मैच। तो अब इसका निगेशन अगर मैं आपसे पूछूँ तो आप मुझे क्या बताओगे, Sachin does not win the match, ठीक है। क्या आएगा बच्चों, डज नॉट का यूज होगा, ठीक है। चलो इधर लिखती हूँ मैं, does not win the match, ठीक है। उसके बाद देखो बच्चों कौन सा सिंबल है, और वाला है, तो यहाँ पे हम लगाएँगे और, मतलब लिखेंगे और। उसके बाद स्टेटमेंट क्यू, क्यू क्या है, Sachin is a member of Rajya Sabha, तो यहाँ पे क्या लिखोगे, he is a member of Rajya Sabha, ठीक है। यहाँ पे लिख दीजिए he is a member of Rajya Sabha, ठीक है, एक बार पढ़ लो इसको, देखो क्या लिखा है, Sachin does not win the match और he is a member of Rajya Sabha. ठीक है, चलो अभी आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या है बच्चों देखना, पी इम्प्लाइज और इधर क्या है पी एंड आर। तो देखो बच्चों ये जो पी है ना इसको हटा दो, यहाँ पे क्यू आएगा। ओके, आप अपनी टेक्स्ट बुक में करेक्शन कर लीजिएगा, यहाँ पर क्यू आना चाहिए। चलिए अभी इसका आंसर लिखते हैं। तो सबसे पहले तो देखो इसको और इसको ज्वाइन किया गया है किसकी मदद से, तो ये वाले सिंबल की मदद से, यानी इफ, इफ देन यहाँ पे आएगा। ठीक है, तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, पहले तो हम लोग इफ लिखेंगे, उसके बाद स्टेटमेंट पी लिखेंगे। पी क्या है बच्चों, सचिन विंस द मैच। तो क्या लिखेंगे देखो, if Sachin wins the match, फिर यहाँ पे देन लगाइएगा। ठीक है, इफ देन, फिर उसके बाद ये जो ब्रैकेट में है ना उसे हमें लिखना है। ठीक है बच्चों, तो क्या लिखा मैंने, if Sachin wins the match then, अब स्टेटमेंट क्यू क्या है बच्चों, Sachin is a member of Rajya Sabha, तो क्या लिखेंगे हम लोग, he is a member of Rajya Sabha, member, member of Rajya Sabha. ठीक है, उसके बाद यहाँ पे कौन सा सिंबल आया है, एंड का ना, तो यहाँ पे हम लगाएँगे एंड। उसके बाद स्टेटमेंट आर लिखेंगे। तो स्टेटमेंट आर क्या है बच्चों, जरा देख लीजिए, सचिन इज हैप्पी, तो क्या लिखेंगे, एंड ही इज हैप्पी. पूरा लिखने के बाद ना एक बार पढ़ लेने का, चलो एक बार पढ़ते हैं। uh, क्या लिखा है, if Sachin wins the match then he is a member of Rajya Sabha and he is happy, चलेगा। ठीक है, तो ये आपका आ, मतलब इसका आंसर है। ठीक है, अब यहाँ पे अगला वाला देख लो, क्या है, पी इम्प्लाइज क्यू। तो देखो बच्चों यहाँ पे इम्प्लीकेशन का सिंबल आया, यानी इफ देन आएगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे इफ स्टेटमेंट पी क्या है, Sachin wins the match, if Sachin wins the match, wins the match then statement Q क्या है, Sachin is a member of Rajya Sabha, तो यहाँ पे हम लिखेंगे then he is a member of Rajya Sabha. समझे? अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन देख लो, मतलब नेक्स्ट वाला, यहाँ पे क्या है बच्चों, पी, पी एंड क्यू, फिर एंड निगेशन ऑफ आर. ठीक है, अब इसको कैसे लिखोगे, तो पहले तो आप ये वाला ब्रैकेट लिखिएगा पी एंड क्यू, तो पी का मतलब सचिन विंस द मैच, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि सचिन विंस द मैच.
उसके बाद यहाँ पे कौन सा सिंबल आएगा बच्चों, एंड का आएगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे एंड। फिर स्टेटमेंट क्यू क्या है कि Sachin is a member of Rajya Sabha, तो यहाँ पे हम लिखेंगे and he is a member of Rajya Sabha, ठीक है, मेंबर ऑफ राज्यसभा, ठीक। अब उसके आगे देखो यहाँ पे कौन सा सिंबल है बच्चों, फिर से एंड का है, ठीक है। तो आपको एक बात बताती हूँ, देखो हमने इधर एंड लगाया है ना, Sachin wins the match and he is a member of Rajya Sabha. तो देखो एंड लगाने से अच्छा है आप यहाँ पे बट का यूज कर लो, ठीक है। इधर एंड लगाया ना तो बार बार एंड मत लगाओ, यहाँ पे बट का यूज कर लो, ठीक है, क्योंकि देखो इसके प्लेस पे बट भी आ सकता है, ठीक है। फिर यहाँ पे स्टेटमेंट आर का हमको क्या लिखना है बच्चों, निगेशन। तो स्टेटमेंट आर का निगेशन क्या हो जाएगा, आर क्या है, सचिन इज हैप्पी, तो इसका निगेशन क्या हो जाएगा कि सचिन इज नॉट हैप्पी. तो क्या लिखेंगे हम लोग, but he is not happy, ठीक है। समझाना कैसे किया, एक बार इसको पढ़ लीजिए। Sachin wins the match and he is a member of Rajya Sabha but he is not happy, ठीक है। अब यहाँ पे अगला वाला देखिएगा क्या है बच्चों, और यहाँ पे इसका सॉल्यूशन, सॉल्यूशन नहीं आंसर लिखते हैं, ठीक है। सबसे पहले क्या है, निगेशन है, और फिर जाके क्या है, पी और क्यू एंड आर, ठीक है। अब इसको कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे बच्चों दोनों का निगेशन है ना, तो एक काम करते हैं, निगेशन के प्लेस पे हम लोग लिख देते हैं it is not true that, ठीक है। चलो यहाँ पे लिखेंगे it is not true that, क्या ट्रू नहीं है, तो स्टेटमेंट पी क्या है बच्चों, सचिन विंस द मैच, तो यहाँ पे हम लिखते हैं सचिन विंस द मैच। फिर यहाँ पे कौन सा सिंबल आया है, और वाला, तो यहाँ पे हम लगाएँगे और, फिर जाके क्यू, क्यू क्या है, Sachin is a member of Rajya Sabha, तो यहाँ पे हम लिखेंगे और he is a member of Rajya Sabha, member of Rajya Sabha. फिर ये देखो यहाँ पे क्या आया है, एंड आया है ना बच्चों, तो इसके प्लेस पे आप लोग बट का यूज कर लो, ठीक है। बट आर के प्लेस पे हम लोग क्या लिखेंगे, सचिन इज हैप्पी, तो कैसे लिखोगे, बट ही इज हैप्पी, ठीक है। समझा कि नहीं आप लोगों को? देखो इसमें ज़्यादा कंफ्यूजन में मत रहना कि यहाँ पे बट ही क्यों लगाया, एंड भी तो लगा सकते थे, तो लगाइए ना, एंड भी लगा लीजिए, चलेगा। It is not true that Sachin wins the match और he is a member of Rajya Sabha and he is happy, ऐसे भी लिख सकते हो, बट लिखा तो भी चलेगा, ठीक है। समझा आपको? तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पर कंप्लीट हुआ।
बच्चों अभी हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो इसमें हमें क्या करना है, देखो क्या लिखा है, determine the truth value of the following statements. यानी हमें यहाँ पे अभी क्या बताना है बच्चों, ट्रुथ वैल्यू बताना है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो ये है आपका स्टेटमेंट नंबर वन। तो यहाँ पर देखो बच्चों, इसको हम लोग स्टेटमेंट पी मानेंगे और इसको क्यू मानेंगे, ठीक है। तो देखो कैसे होगा, आपको बताती हूँ। यहाँ पे हम लिख देंगे सॉल्यूशन, ठीक है। फिर यहाँ पे लिखते हैं कि लेट स्टेटमेंट पी क्या हो जाएगा बच्चों, four plus five which is equal to seven, ये हो जाएगा आपका स्टेटमेंट पी। और फिर यहाँ पर देखो स्टेटमेंट क्यू क्या होगा बच्चों, यहाँ पे देखो मैं लिख देती हूँ, स्टेटमेंट क्यू हमारा हो जाएगा nine minus two which is equal to five, ठीक है। अब देखो बच्चों हमें क्या करना होगा, इन दोनों स्टेटमेंट्स का ना ये लिखना होगा ट्रूथ वैल्यू, ठीक है। तो देखिए ये जो आपका स्टेटमेंट पी है इसमें क्या दिया है, four plus five which is equal to seven. तो बताइए क्या ये सही है? चार और पाँच कितना होता है, नौ होता है, नौ सात के बराबर है क्या, नहीं है, मतलब इसका ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, एफ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखो नौ माइनस दो करोगे तो कितना आएगा, सात आएगा ना, और यहाँ पे क्या लिखा है बच्चों, फाइव, तो सात कभी भी पाँच के बराबर हो सकता है क्या, नहीं हो सकता, मतलब इसका भी ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा, ठीक है। तो देखो मैं आपको बताती हूँ हम लोग कैसे लिखेंगे। यहाँ पे लिखेंगे कि truth value of truth values of P and Q are F and F respectively, ठीक है। मतलब दोनों का जो ट्रुथ वैल्यू है वो क्या होगा बच्चों, एफ होगा, बराबर। अब हम क्या करेंगे, ये जो स्टेटमेंट है ना इसको सिंबॉलिक फॉर्म में लिखेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखती हूँ कि the symbolic form, the symbolic form of the given statement is, मतलब जो स्टेटमेंट दिया गया है इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा बच्चों। देखो ये आपका स्टेटमेंट पी है, ये क्यू है, दोनों को किससे जोड़ा गया है, और से, तो कैसे लिखोगे, पी और क्यू, ठीक है। अब आपको क्या करना है ना, ट्रुथ वैल्यू दोनों का लिखते जाना है, मतलब लिखना है, ठीक है। तो देखिए कैसे होगा, यहाँ पे हम लिखेंगे देयरफॉर पी और Q is equivalent to statement P का ट्रुथ वैल्यू एफ है, ठीक। क्यू का ट्रुथ वैल्यू क्या है बच्चों, यहाँ से देख लीजिए एफ है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे एफ। अब मुझे एक बात बताइए, एफ और एफ क्या होता है, एफ होता है, है ना, हमने सीखा था ना, ये और वाले में क्या होता है, एक भी टी दिखे तो टी लिखने का, नहीं तो एफ लिखने का। तो यहाँ पे दोनों क्या है, एफ है ना, इसके लिए इधर एफ आ जाएगा, यानी कि ये जो गिवन स्टेटमेंट है इसका ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, एफ हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि therefore the truth value, the truth value of the given statement is F, ठीक है, समझे? तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्या दिया है, if nine is greater than one then x square minus two x plus one which is equal to zero for x which is equal to one, ठीक है। तो देखो आपको एक बात बताती हूँ, पहले तो हम लोग यहाँ पे पी और क्यू कंसिडर करेंगे, तो इसको पी मान लेते हैं, तो स्टेटमेंट पी हमारा हो जाएगा nine is greater than one, ठीक है। और स्टेटमेंट क्यू क्या होगा बच्चों, स्टेटमेंट क्यू हमारा हो जाएगा x square minus two x plus one which is equal to zero, ठीक है, for x which is equal to one, यानी कि एक्स का वैल्यू हमको क्या लेना है, वन लेना है, ठीक है। अब ये दोनों स्टेटमेंट का हम ट्रुथ वैल्यू लिखेंगे, तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि the truth values, truth values of the truth value of P and Q, P and Q R. अब देखो बच्चों, ये जो आपका स्टेटमेंट पी है इसका ट्रुथ वैल्यू क्या होगा, क्या लिखा है यहाँ पे, nine is greater than one, तो सही बात है ना। देखो नाइन जो है वो वन से बड़ा ही होता है, मतलब स्टेटमेंट पी का जो ट्रुथ वैल्यू है वो टी हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद जो हमारा स्टेटमेंट क्यू है बच्चों, बताइए इसका ट्रुथ वैल्यू क्या होगा। तो देखो हम लोग क्या करेंगे, इसमें ना एक्स का वैल्यू पुट करेंगे। तो अगर मैं इधर एक्स का वैल्यू पुट करूँ तो यहाँ पे क्या आएगा, एक्स स्क्वायर है ना, तो यहाँ पे वन का स्क्वायर आ जाएगा, फिर माइनस टू इंटू एक्स के प्लेस पर वन लिखेंगे plus one which is equal to zero, ठीक है। तो देखो वन का स्क्वायर वन होता है, माइनस टू वन से two plus one which is equal to zero. अब देखो बच्चों वन और वन क्या हो जाएगा, two, two minus two which is equal to zero, two minus two करेंगे तो कितना आएगा, जीरो, है ना, और इधर भी क्या है, जीरो। तो देखो जब हमने इसको सिंप्लीफाई किया एक्स का वैल्यू पुट करके, तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या आया बच्चों, जीरो आया, और इधर भी क्या है, जीरो, यानी यहाँ पर ये जो वैल्यू दिया गया है, यानी कि ये जो इक्वेशन है ना, ये एकदम सही है, ठीक है। इसका ट्रुथ वैल्यू क्या है बच्चों, टी है। कैसे समझा, जब हमने इधर एक्स का वैल्यू पुट किया तो देखो जो लेफ्ट हैंड, जो राइट हैंड साइड में है वही लेफ्ट हैंड साइड में भी आया, इसका मतलब इसका ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे टी रिस्पेक्टिवली, ठीक है, समझा ना आपको। अब उसके बाद इसका सिंबॉलिक फॉर्म लिखेंगे, क्या लिखेंगे देखो, the symbolic form of the symbolic form of the given statement is, क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे देखो इफ और देन का यूज किया गया है ना, तो हम क्या लिखेंगे, पी, फिर इफ देन आ जाएगा, उसके बाद क्या आएगा, क्यू आएगा, ठीक है। अब देखो हम लोग यहाँ पे, अ, जो वैल्यू है वो पुट करेंगे, मतलब जो ट्रूथ वैल्यू आया है, देखो ध्यान से, P क्या है? टी है, यस। फिर Q क्या है बच्चों? ये भी आपका T है। तो मुझे एक बात बताइए, T implies T क्या होता है बच्चों? यस, T होता है। हमने देखा था ना इसमें क्या होता है, अगर T के बाद F है तभी F लिखने का, नहीं तो हर बार T लिखने का, इसीलिए यहाँ पर क्या आ जाएगा T, ठीक है। तो इसका ट्रुथ वैल्यू क्या हो गया? T हो गया। यहाँ पे हम लिखेंगे therefore the truth value of the given statement is, given statement is T। समझ गए? तो ये है बच्चों इसका मतलब आंसर, ठीक है। चलिए बच्चों अभी हम लोग अगला वाला देख लेते हैं, यानी कि थर्ड सब क्वेश्चन। तो यहाँ पर क्या दिया है देखो, x plus y which is equal to zero is the equation of a straight line. ये आपका स्टेटमेंट कौन सा स्टेटमेंट होगा? स्टेटमेंट P, ठीक है। फिर आगे क्या है, if and only if y square which is equal to four x is the equation of the parabola. तो ये आपका स्टेटमेंट Q हो जाएगा, ठीक है। तो पहले तो हम ये दोनों स्टेटमेंट्स को लिखते हैं। देखो यहाँ पे लिखेंगे लेट स्टेटमेंट P हमारा क्या हो जाएगा बच्चों, x plus y which is equal to 0 is the equation, is the equation of a straight line. चलो इसके नीचे लिख देती हूँ, ठीक है। ये हमारा स्टेटमेंट P है बच्चों। अब स्टेटमेंट Q क्या हो जाएगा कि y square, y square which is equal to four x is the equation of the parabola. Y square which is equal to four x is the equation of the parabola, ठीक है। अब क्या होगा बच्चों, हमें इसका ट्रुथ वैल्यू लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो मुझे एक बात बताइएगा, जो आपका स्ट्रेट लाइन होता है बच्चों, इसका इक्वेशन क्या होता है? तो इसका इक्वेशन यही होता है, x plus y which is equal to zero, ठीक है। स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन ये होता है। और यहाँ पर ये जो इक्वेशन दिया है ना, ये पैराबोला का ही इक्वेशन है, ठीक है। आप लोगों ने पढ़ा भी होगा पहले, ठीक है। पैराबोला का इक्वेशन ऐसा होता है और स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन ऐसा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि the truth values, truth values of the, of P and Q are, P का ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, T, and Q का भी क्या हो जाएगा, T respectively, ठीक है। अब इसका सिंबॉलिक फॉर्म लिखेंगे, यहाँ पे लिखते हैं कि the symbolic form of the given statement is, symbolic form of the given statement.
is क्या हो जाएगा? देखो आपको बताती हूँ, पहले तो यहाँ पे P लिखेंगे, उसके बाद if and if and only if का यूज़ किया गया है ना बच्चों, तो कैसे होगा, यहाँ पे डबल इम्प्लीकेशन वाला सिंबल आएगा, यानी कुछ यूँ P डबल इम्प्लीकेशन Q, ठीक है। अब देखो इधर ध्यान से देखते जाइएगा, P डबल इम्प्लीकेशन Q, P का ट्रुथ वैल्यू क्या है बच्चों, T, ठीक है, Q का ट्रुथ वैल्यू क्या है, T। तो मुझे एक बात बताइए, T डबल इम्प्लीकेशन T क्या होता है, इसमें हमने क्या देखा था, अगर सेम सेम रहा तो T आता है, और अगर अलग अलग रहा जैसे कि T और F रहा तो फिर क्या आता है, F आता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा बच्चों, T, यानी ये स्टेटमेंट में, अ, जो हमारा, अ, ट्रुथ वैल्यू है वो क्या हो जाएगा, T हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे therefore the truth value of the given statement is, is T, ठीक है। The truth value of the truth value of the given statement is T, ठीक। अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट वन क्या है कि it is not true that two plus three which is equal to six और twelve plus three which is equal to five, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है बच्चों, it is not true that, इसका मतलब आप समझ रहे हो यहाँ पे निगेशन आएगा, ठीक है। चलिए आपको बताती हूँ, पहले तो इधर पी और क्यू अज्यूम करने दो। तो स्टेटमेंट पी हमारा हो जाएगा two plus three which is equal to six, और जो हमारा स्टेटमेंट क्यू है वो क्या हो जाएगा बच्चों, twelve plus three which is equal to five, ठीक है। अब इन दोनों का ट्रुथ वैल्यू हम लिखेंगे, तो यहाँ पे लिखते हैं हम लोग कि the truth values of the truth values of P and Q are, P का ट्रुथ वैल्यू क्या होगा बच्चों, देखो यहाँ पे क्या है, दो तीन कितना होता है, पाँच होता है, पाँच छः के बराबर होता है क्या, नहीं, ये तो गलत है, यानी इसका ट्रुथ वैल्यू एफ हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे अगला वाला देख लो, बारह और तीन कितना होता है, बारह तीन तो पंद्रह होता है, इधर क्या है पाँच, मतलब ये वाला स्टेटमेंट भी क्या है बच्चों, रॉन्ग है, गलत है, तो यहाँ पे लिख देंगे एफ रेस्पेक्टिवली, ठीक है। अब उसके बाद इसको सिंबॉलिकली, अ, रिप्रेजेंट करेंगे, तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि the symbolic form of the form of the given statement is, इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या होगा बच्चों, देखो यहाँ पे क्या है, it is not true that, यानी क्या आ जाएगा, निगेशन आ जाएगा पहले तो, फिर उसके बाद ये वाला स्टेटमेंट और फिर ये वाला स्टेटमेंट, दोनों को जोड़ने के लिए किसका यूज किया गया है, और का, यानी देखो ब्रैकेट में ऐसे आएगा पी और क्यू, समझा आपको। अब देखो हम लोग ना ट्रुथ वैल्यू को पुट करेंगे पी और क्यू, ठीक है। अब मुझे एक बात बताइए बच्चों, जो आपका पी है इसका ट्रुथ वैल्यू क्या है, यस एवरीवन एफ है, ठीक है।
फिर क्यू का भी ट्रुथ वैल्यू क्या है, एफ है, बराबर। तो अब देखो क्या आएगा, निगेशन को अभी ऐसे ही रहने दो, पहले इस ब्रैकेट को सॉल्व करो। तो एफ और एफ, आंसर क्या आता है, एफ आता है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा एफ। और देखो बच्चों निगेशन ऑफ एफ, बताओ एफ का निगेशन क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा, यानी कि ये स्टेटमेंट के लिए ट्रुथ वैल्यू क्या होगा, टी होगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे therefore the truth value of the given statement is true, ठीक है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर आपका ये जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है ना, ये कंप्लीट हुआ। अच्छे से इसको समझ लीजिए, कुछ भी डाउट रहे तो आप मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है। चलो चलिए बच्चों, अभी हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। तो इसमें हमको क्या करना है, देखो क्या लिखा है, assuming the following statements P and Q to be true, find the truth value of the following. यानी कि हमें ऐसा अज्यूम करना है कि पी और क्यू इन दोनों स्टेटमेंट के ट्रुथ वैल्यूज क्या है, टी है, मतलब इसका भी ट्रुथ वैल्यू टी है और इसका भी टी है, ठीक है। ऐसा अज्यूम करके यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं इनके ट्रुथ वैल्यूज हम लोगों को बताने हैं, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट क्या है बच्चों, देखिएगा, stock prices are not high और स्टॉक्स आर राइजिंग। तो देखो सबसे पहले तो इसको सिंबॉलिक फॉर्म में आप लोग लिखोगे, ठीक है। तो इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा बच्चों, सिंबॉलिक फॉर्म, बराबर क्या होगा आपको बताती हूँ। देखो यहाँ पे स्टेटमेंट पी क्या है कि स्टॉक प्राइसेस आर हाई और स्टेटमेंट क्यू क्या है बच्चों, स्टॉक्स आर राइजिंग, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या लिखा है, stock prices are not high, मतलब देखो यहाँ पे स्टेटमेंट पी तो लिखा हुआ है लेकिन इसमें ना नॉट इंक्लूड किया है। इसका मतलब क्या हुआ, आप इसको कैसे लिखोगे, निगेशन ऑफ पी करके लिखोगे, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है बच्चों, और, और मतलब क्या होता है ऐसे, ठीक है। फिर क्या है, स्टॉक्स आर राइजिंग यानी कि स्टेटमेंट क्यू, ठीक है। तो देख लीजिए हमने क्या किया, ये वाले स्टेटमेंट को सिंबॉलिकली रिप्रेजेंट कर दिया। अब हमें ऐसा अज्यूम करना है कि इन दोनों के ट्रुथ वैल्यूज क्या है, टी है, यानी कि आप कैसे लिखोगे, देखो ऐसे ट्रुथ वैल्यू दोनों का टी है ना बच्चों, तो यहाँ पे निगेशन ऑफ टी आ जाएगा, फिर क्यू के प्लेस पे भी टी आएगा, ठीक है। अब देखो निगेशन ऑफ टी कितना होता है, जल्दी से बताइए, एफ होता है, ठीक है। फिर और टी, तो एफ और टी क्या आएगा बच्चों, क्या लगता है आपको क्या आएगा, एफ और टी, और में एक भी टी दिखे तो टी लिखने का, यानी कि यहाँ पर ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा, hence the truth value is क्या हो जाएगा बच्चों, टी, ठीक, समझा। चलो अभी यहाँ पे दूसरा वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्या दिया है कि stock prices are high and stocks are rising if and only if stock prices are high. तो ध्यान से समझते जाइए, पहले हम इसका सिंबॉलिक फॉर्म लिखेंगे, यानी इसको सिंबॉलिकली रिप्रेजेंट करेंगे।
सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा? देखो क्या है, स्टॉक प्राइसेस आर हाई मतलब स्टेटमेंट पी, सही है ना, तो यहाँ पे लिख दिया स्टेटमेंट पी। फिर उसके बाद एंड है, एंड मतलब ऐसे आता है, ठीक है। फिर क्या है, stocks are rising, stocks are rising मतलब क्यू, ठीक है, तो इसको एक ब्रैकेट में कर देना। फिर क्या है बच्चों, इफ एंड ओनली इफ यानी कि डबल इम्प्लीकेशन। फिर क्या है, स्टॉक प्राइसेस आर हाई मतलब यही वाला स्टेटमेंट आएगा ना, स्टॉक प्राइसेस आर हाई यानी कि स्टेटमेंट पी, ठीक है। समझा कि नहीं आप लोगों को? एक बार फिर से बताती हूँ, ध्यान से समझिए। क्या है, स्टॉक प्राइसेस आर हाई यानी कि स्टेटमेंट पी, ठीक। फिर एंड स्टॉक्स आर राइजिंग यानी कि स्टेटमेंट क्यू। फिर क्या है, इफ एंड ओनली इफ, तो यहाँ पे मैंने इफ एंड ओनली इफ का सिंबल लगा दिया। फिर क्या है, स्टॉक प्राइसेस आर हाई यानी कि अगेन स्टेटमेंट पी यहाँ पे लिखना है, ठीक है। अब देखो हमें ऐसा अज्यूम करना है कि इन दोनों के ट्रुथ वैल्यूज क्या है, टी है, तो कैसे होगा देखो, आ, क्या लिखेंगे, P and Q double implication P, बराबर। तो चलो पी के प्लेस पर बच्चों क्या लिखेंगे, टी एंड टी, फिर डबल इम्प्लीकेशन टी। अब देखो बच्चों टी एंड टी क्या आता है, यस एवरीवन टी आता है, ठीक है। फिर डबल इम्प्लीकेशन टी, तो मुझे एक बात बताइएगा, टी डबल इम्प्लीकेशन टी क्या आता है, टी ही आता है, क्योंकि इसमें हमने क्या देखा था, अगर सेम सेम रहा तो फिर टी लिखने का, ओके, तो इधर टी आ जाएगा, यानी कि ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा, यहाँ पे लिखते हैं hence the truth value is T, ठीक। थर्ड वाला क्वेश्चन देखिएगा बच्चों, यहाँ पे क्या दिया है कि if stock prices are high then stocks are not rising. तो सबसे पहले तो इसको हम लोग क्या करेंगे, सिंबॉलिक फॉर्म में लिखेंगे। तो यहाँ पे हम लिखते हैं इसका सॉल्यूशन, फिर इसका सिंबॉलिक फॉर्म, ठीक है। तो यहाँ पर लिखते हैं हम लोग सिंबॉलिक फॉर्म। देखो बच्चों यहाँ पे किसका यूज किया गया है, इफ और देन का, यानी कौन सा सिंबल आएगा, ये वाला, ठीक है। तो कैसे लिखोगे बच्चों, यहाँ पे देखो क्या है, stock prices are high, stock prices are high का मतलब क्या, पी है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा पी, फिर उसके बाद इम्प्लीकेशन है ना। फिर अगला क्या है कि स्टॉक्स आर नॉट राइजिंग। देखो बच्चों यहाँ पे ये आपका स्टेटमेंट क्यू है, ठीक है। इधर क्या लिखा है, स्टॉक्स आर राइजिंग, इधर क्या लिखा है, स्टॉक्स आर नॉट राइजिंग, मतलब यहाँ पे क्या आएगा, निगेशन ऑफ क्यू, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे निगेशन ऑफ क्यू, समझा कि नहीं। अब उसके बाद करना क्या है आपको, तो देखो हम ऐसा अज्यूम करेंगे कि इन दोनों का जो ट्रुथ वैल्यू है ना वो क्या है बच्चों, टी है, ठीक है। तो हर जगह टी लिखिएगा, यहाँ पे भी टी। चलो अब इसको सिंप्लीफाई करो तो टी इम्प्लीकेशन, ये देखो बच्चों ये जो आपका टी है इसका निगेशन क्या आएगा, एफ आएगा, तो हम यहाँ पे लिख देंगे एफ, ठीक है। अब देखो इसमें होता क्या है, अगर टी के बाद एफ आता है, इम्प्लीकेशन में क्या होता है बच्चों, अगर टी के बाद एफ आया तो क्या लिखने का, एफ लिखने का, यानी इसका ट्रुथ वैल्यू क्या आ जाएगा, एफ आ जाएगा, ठीक है, समझा ना। तो क्या लिखेंगे हम लोग कि hence truth value is, hence the truth value is F. ठीक है, समझ गए। अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा क्या है कि it is false that stocks are rising and stock prices are high. तो सबसे पहले तो इसका सिंबॉलिक फॉर्म लिख देंगे। यहाँ पे हम लिखते हैं सिंबॉलिक फॉर्म। तो सिंबॉलिक फॉर्म क्या होगा बच्चों, क्या है, इट इज फॉल्स दैट, इसका मतलब आप समझ रहे हो सबसे पहले तो निगेशन आ जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, stocks are rising. Stocks are rising मतलब कौन सा स्टेटमेंट, ये वाला स्टेटमेंट यानी कि क्यू, ठीक है। तो यहाँ पे क्यू आ जाएगा। फिर क्या है, एंड, एंड मतलब क्या होता है, ये वाला सिंबल। फिर है stock prices are high, stock prices are high मतलब स्टेटमेंट पी, तो यहाँ पे आ जाएगा बच्चों स्टेटमेंट पी, ठीक है। अब हमें ऐसा अज्यूम करना है कि दोनों का ट्रुथ वैल्यू क्या है, टी है। तो देखो होगा क्या, यहाँ पे क्यू है, दोनों का ट्रुथ वैल्यू टी है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे टी एंड टी, ठीक है। Negation of T and T क्या होता है, टी होता है ना, तो यहाँ पे हम लिख देंगे टी। फिर negation of T is F, तो यहाँ पे लिखिएगा hence the truth value is F, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे लिखते हैं इसका सॉल्यूशन। इसको सिंबॉलिक फॉर्म में पहले तो लिखते हैं हम लोग। सिंबॉलिक फॉर्म क्या होगा, देखो ध्यान से क्या लिखा है, स्टॉक प्राइसेस आर हाई, इसका मतलब आप समझ रहे हो कौन सा स्टेटमेंट आएगा, स्टॉक प्राइसेस आर हाई यानी कि स्टेटमेंट पी। तो यहाँ पर हम लिख देंगे बच्चों स्टेटमेंट पी, ठीक है। फिर क्या है और, और मतलब ये वाला सिंबल। फिर क्या है, स्टॉक्स आर नॉट राइजिंग, तो स्टॉक्स आर नॉट राइजिंग, देखो बच्चों यहाँ पे क्या है, स्टॉक्स आर राइजिंग, इधर क्या लिखा है नॉट राइजिंग, इसका मतलब आप समझ रहे हो यहाँ पे क्यू का ना निगेशन आ जाएगा, ठीक है। फिर क्या है इफ, इफ का मतलब डबल इम्प्लीकेशन। फिर stocks are rising, stocks are rising यानी कि स्टेटमेंट क्यू आ जाएगा, तो यहाँ पर हम लिख देंगे क्यू। अब आप ऐसे अज्यूम कर लो कि इनका जो ट्रूथ वैल्यू है ना वो है टी, टी और negation of T double implication T, ठीक। अब देखो यहाँ पे होगा क्या, बताती हूँ आपको। टी और निगेशन ऑफ टी मतलब निगेशन ऑफ टी, टी का निगेशन एफ, तो हम लिख देंगे इधर एफ, उसके बाद डबल इम्प्लीकेशन, फिर इधर टी। अब बताइए टी और एफ क्या होता है, और में अगर एक भी टी दिखे तो टी लिखने का, यानी टी और एफ क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे बच्चों टी, फिर डबल इम्प्लीकेशन टी, तो T double implication T, answer आएगा टी। तो यहाँ पे लिख देंगे hence the truth value is ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों? टी। तो यहाँ पर हमने लिख दिया टी, ठीक है। तो देख लीजिए इस प्रकार से आपका ये जो क्वेश्चन नंबर सेवन है ये कंप्लीट हुआ, ठीक है। ऐसे ही करना है। तो इस वीडियो में बस हम लोग इतने ही क्वेश्चंस करने वाले थे। अभी जो आगे के बचे हुए क्वेश्चंस हैं उनको हम लोग सॉल्व करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है बच्चों। और इसके पहले के मैंने सारे क्वेश्चंस करवा दिए हैं, सारे एक्सरसाइज और इसके पहले के सारे क्वेश्चंस। तो कोई भी वीडियो अगर आप लोगों को नहीं मिल रहा है तो आप सीधे सीधे प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पर आपको सारे वीडियोज़ लाइन से अरेंज किए हुए मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए बच्चों चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Good bye everyone.